Hello everyone, welcome back to the Treasure of Knowledge. तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं हमारी क्लास 9th English के एनुअल एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स 18 मार्च को हमारा इंग्लिश का एग्जाम होने वाला है। इसीलिए आज मैं आपके लिए सभी सेलेक्टेड क्वेश्चंस लेकर आया हूं जिनके एग्जाम में आने के चांसेस काफी ज्यादा हैं। बस वीडियो में स्टार्ट से लेकर एंड तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, What did Margie write in her diary? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को जरूर आप लर्न कर लीजिएगा। अगर आपने अभी तक लर्न नहीं करा है तो बच्चों इसको तो जरूर लर्न करके जाइएगा। अगर लर्न कर रखा है तो आप इसको राइट करके देख लीजिएगा। कई बार स्टूडेंट्स स्पेलिंग मिस्टेक कर जाते हैं, तो आप इसको एक बार राइट करके भी देख लेना, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का। What do you think a tele book is? Tele book से आप क्या समझते हैं, टेली बुक क्या होती है? ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ के जाना। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। What kind of teachers did Margie and Tommy have? यानी कि मार्जी और टॉमी के किस प्रकार के टीचर थे। देखो, आपने इस चैप्टर को रीड करा होगा, आपके टीचर ने इस चैप्टर को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कराया होगा कि the fun they had इस चैप्टर का नाम है। तो मार्जी और टॉमी के जो टीचर थे वो मैकेनिक टीचर थे, यानी कि मशीनरी टीचर थे। कैसे मशीनरी टीचर थे? तो ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर को यानी कि अराउंड 150 ईयर्स आगे ले जाया गया है। 150 साल आगे का टाइम क्या होगा, स्टूडेंट को किस तरीके से, अ, टीच किया जाएगा। ह्यूमन बीइंग जो है वो टीचर नहीं होंगे, मैकेनिक टीचर होंगे, यानी रोबोट, आप जानते हैं ना रोबोट, रोबोट के थ्रू स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाएगा। कहीं उनका स्कूल नहीं होगा, उनका एक सेपरेट रूम घर में ही होगा, वहीं उनका स्कूल होगा, वहीं स्टडी करेंगे और उनके घर में ही रोबोट होंगे और उनको टीच करेंगे, होमवर्क भी देंगे। ये पूरा एक चैप्टर था जो आपने पढ़ा होगा अच्छे तरीके से, तो यही पूछा है इसमें। अच्छा, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how does the book that Tommy found different from this his book? तो टॉमी को जो बुक मिली थी तो उसकी बुक से कैसे वो डिफरेंट थी? तो बच्चों देखो, ये मार्जी और टॉमी जो है ये फ्यूचर जनरेशन के बच्चे हैं, तो इनके पास तो बुक जो थी वो टेली बुक थी, यानी कि सॉफ्ट कॉपी थी, लेकिन इसको 150 साल पुरानी ओल्ड बुक मिलती है तो वो हार्ड कॉपी थी जो कि पेपर पर प्रिंट थी। तो बस <clears throat> इसी बुक को लेकर यहाँ पे काफी ज्यादा डिस्कस किया गया है कि ये बुक में जो बातें बताई गई थी कि पहले के स्कूल कैसे थे, सारी कुछ बातें हैं, तो ये क्वेश्चन को अच्छे से लर्न करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how old was Evelyn when she went to the Royal Academy of Music? तो एवलिन कितनी साल की थी जब वो रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक गई? <clears throat> How does Evelyn hear music? Evelyn music को किस तरीके से सुनती है? How was Evelyn inspired by Rohan Forbes and what did she do after that?
What Aurangzeb ban the playing of the pungi? Aurangzeb ने पुंगी को क्यों बैन करवा दिया, इस पे प्रतिबंध क्यों लगवाया था? देखो पुंगी का साउंड बहुत ही इरिटेट था, यानी कि बहुत ज्यादा इरिटेशन होती थी पुंगी के साउंड से, इसलिए इसको बैन करवा दिया था, ठीक है। इसके बाद बांसुरी आया, फ्लूट, तो उसका साउंड जो था <clears throat> वो बहुत अच्छा था। हाउ इज द शहनाई, और शहनाई भी आया। How is the shehnai different from pungi? शहनाई जो है वो पुंगी से कैसे डिफरेंट है? तो शहनाई जो कि शादियों में बजने लगी, बोलते हैं ना शहनाई के ऊपर कितने ज्यादा गाने भी बजे हुए हैं, तो शहनाई जो थी ये एक लेटेस्ट वर्जन था, यानी कि पुंगी को रिप्लेस करने के बाद शहनाई आई और शहनाई को लोगों ने एक्सेप्ट किया क्योंकि इसका जो साउंड था वो इरिटेट करने वाला साउंड नहीं था, अच्छा लगने वाला साउंड था shehnai. Where did Bismillah Khan play the shehnai on 15th August 1947? Why was the event historic? काफी अच्छा क्वेश्चन है। Music has no religion. How did Bismillah Khan shehnai prove it? Why was Kezia afraid of her father? Who were the people in Kezia's family? What is the moral of the little girl? Write down the achievements of Albert Einstein. और 60 नंबर क्वेश्चन है, why does the world remember Einstein a world citizen? What did the doctor do on seeing the snake? सभी क्वेश्चंस काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, ओनली 40 क्वेश्चन मैंने आपके लिए निकाले हुए हैं बीआई बुक से, ये प्रोज के भी और पोम के। इसके अलावा आपको कोई क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, बस आप इन क्वेश्चन को अच्छे तरीके से करके जाइएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How did Abdul Kalam earn his first wages? Where was Abdul Kalam's house? Describe about Kalam's early life. Why was Santosh sent to the local school? How did Santosh begin to climb mountain? What were the difficulties faced by Santosh in her childhood? How was the atmosphere at Pashupatinath? इसके बाद 27 का जो क्वेश्चन है, name 5 kinds of flute. What did Gerard tell about his life to Describe Gerard's appearance. Why did the intruder entered in Gerard's house? What should we do to make friends with the wind? ये पोम के स्टार्ट हो गए। देखो 30 तक जो क्वेश्चन निकाले हुए हैं, ये 30 तक जो क्वेश्चन हैं ये हमारे किसके हैं बच्चों, ये प्रोज के हैं। 30 तक तो प्रोज के चैप्टर है, ओनली 30। अब इसके बाद 10 क्वेश्चन मैंने जो निकाले हुए हैं ये पोएम के हैं, पोएम के ओनली 10 क्वेश्चन निकाले। तो पहला क्वेश्चन है, मतलब 31 है, what should we do to make friends with the wind? What does the poet like to do when it rains? What is the legend? Why is this poem called a legend? How does the poet suggest that all people on earth are the same? How does the duck speak to kangaroo? What did the duck request the kangaroo for? और 38 है, what is the snake trying to escape from? Why does the poet wish for the snake? Is it harmful snake? What is its color? अब ये हो गया टोटल 40 क्वेश्चन 1 से लेके 40 सेलेक्टेड क्वेश्चंस मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ। एग्जाम से 2 दिन पहले 18 मार्च को ही आपका एग्जाम होने वाला है, इससे 2 दिन पहले मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। और इस वीडियो में सभी क्वेश्चंस मैं आपको जो बता रहा हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक भी क्वेश्चन को आपको इग्नोर नहीं करना है, सभी क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से पढ़ के जाइएगा। एग्जाम से पहले पहले इन पे आप नजर डाल लीजिएगा, इनको आप देख लीजिएगा, पहले से लर्न कर रखे आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। रिवीजन का टाइम आप रिवाइज कर लीजिएगा। अगर अभी तक लर्न नहीं करें, अगर आपसे लर्न होते हैं तो जितने ज्यादा क्वेश्चन आप लर्न कर सकते हैं उतने लर्न कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये वीडियो आपके लिए रियली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। तो बच्चों इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। और इंग्लिश में आपको कहाँ पे प्रॉब्लम जा रही है, इंग्लिश ग्रामर में, पैसेज में, एप्लीकेशन में, आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके बता दीजिए। विदाउट हेजिटेशन आप कमेंट्स करके बता दीजिए कि सर हमें ग्रामर में प्रॉब्लम जा रही है, या हमसे नोट्स मेकिंग नहीं बन रही है, या एप्लीकेशन का फॉर्मेट हमें समझ में नहीं आता है। तो जो भी प्रॉब्लम अगर आपको इंग्लिश में हो रही है एग्जाम को लेकर, अगर आप थोड़े बहुत भी परेशान चल रहे हैं तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कमेंट्स बॉक्स में जाइए और अपनी प्रॉब्लम को टाइप कर दीजिए, अपना क्वेश्चन को टाइप कर दीजिए कि सर हमें इसमें प्रॉब्लम जा रही है, मैं आपके क्वेश्चन को पिक करूंगा और उस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो लेकर आऊंगा जिससे कि आपका जो कंफ्यूजन है उसको मैं दूर कर सकूंगा, ठीक है। लेकिन हमें पता चलना चाहिए ना कि आपको इंग्लिश में प्रॉब्लम जा कहाँ रही है, ठीक है। इसलिए कमेंट्स बॉक्स जाकर कमेंट्स करके हमें जरूर बताइएगा। और ये वीडियो कैसी लगी ये भी आप कमेंट्स बॉक्स जाकर कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि क्लास नाइन्थ ही नहीं क्लास टेंथ में भी हम इंग्लिश की तैयारी आपको कराएंगे स्टार्टिंग से ही। ये क्लास पास होने के बाद स्टार्टिंग से क्लास टेंथ की तैयारी हम 100% हमारे चैनल पर कराएंगे। इसका आपको कोई चार्ज नहीं देना, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। Thanks for watching.